नमस्कार आप देखरें डीडी प्रीमियर्स और आपके साथ मैं हूँ शेहलानिकार जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि अपने इस खास कारिक्रम में हम बात करते हैं दूरदर्शन के विफिन नेटवर्क्स पर प्रसारित किये जाने वाले शांदार कारिक्रमों की तो शुरुआत करते हैं धारवाहिक वाइरस दोस्त के साथ और देखते हैं कि आज क्या कुछ खास रहेगा इस धारवाहिक में ो और देखते रहे हैं धारवाहिक वायरस दोस्त HARSHनिवार और रःविवार रात दस बजे डीडि नाशनल पर और अब बाद धारवाहिक मुझे मेरी कौम बनना है कि इस धारवाहिक में आज आपको देखने को मिलेगा कि धंजीत सर अनौंस करते हैं कि स्टेट लेवल के टूर्नमेंट होने वाले हैं और अकैडमी से हर गेम से एक खिलाडी खेलने के लिए जाएगा स्टेट लेवल के गेम शुरू होने वाले हैं और यही वो स्टार्टिंग होगी जहां से आप लोग स्टेट लेवल और इंटरनेशनल लेवल पर खेलने जा सकते हैं तो क्या कॉक्सी बॉक्सिंग के लिए क्वैलिफाई कर पाएगी? जानने के लिए देखिए धारवाहिक मुझे मेरी कॉम बनना है हर्शनिवार और रविवार शाम 6 बजे दीडी नाशनल पर और चलिए अब बात करते हैं धारवाहिक जातक कथाओं की तो इस धारवाहिक में आज आप देखेंगे कि मठ में सुयश और साराश आपस में जगड़ा करते हैं और फिर लामशिरी उन दोनों को दो किसानों की कहानी सुनाते हैं सुयश और अनुराग में छोटा सा संघर्ष हो गया था मित्रता को यू नहीं दोड़ते भग्मान बुद्धु तो शत्रु को भी कष देने के विरूदेते और यदि मित्र गल्ती करे तो तो प्रेम से समझाओ तो पहर तक घर में पड़े रहो और उसके बाद तुम्हें धक्का देकर खेत में भी भेज़ दिया जाए तो किसी पेड की छाह तले मुँपे गमचा डाल के सो जाएंगे एक हल से कोई इतना कुछ कैसे प्राप्त कर सकता है हा मित्र यहीं ये वो रास ये घर ये खेत जो भी मेरे पास है सब इसी हल का ही दिया हुआ है इस हल से जोता हुआ बंचर भूम भी उपजाओ बन जाता है तो क्या है इस कथा का उदेश ये जानने के लिए देखिए धारवाहिक जातक कथाएं हर शनिवार और अविवार रात साड़ी दस बजे दीरी नाशनल पर ते दूर दर्शन के विभिने नेटवर्क्स पर परसारित किये जाने वाले इन शांदार कारी क्रमों का आप उठाते रहिये आनंद हमेदी जैनुमती नमस्कार